केलाश की दक्षणी और धेर सारी घटनाएं या स्थितियां घटित हुईं तमाम तरह के लोगों को शिव से बहतरीन चीजे मिलें दुनिया ये राय बना सकती है कि ये लोग इसके लायक नहीं थे मगर शिव ने खुद कभी ऐसी राय नहीं बनाई जब उन्होंने मांगा शिव ने दिया आप सब भस्मा सुर के बारे में जानते हैं वो एक योगी था जिसने आकर शिव से मांगा कि उसे ऐसी शक्ति चाहिए कि वो जिसे भी छुए वो भस्म हो जाए शिव ने का तथास्तू फिर वो शिव के ही सिर पर हाथ रखना चाहता था वो शिव के उपर आजबाना चाहता था कि ये वरदान कारगर है या नहीं तो शिव उठकर भागने लगे और फिर हमेशा की तरह उन्होंने विश्णू की सलाह ली कि अब क्या करें विश्णू ने का रुकिए और उन्होंने मोहिनी ये बहुत सुंदर स्त्री का रूप धर लिया फिर वो आकर भस्मासुर के सामने नाचने लो भसमा सोर शिव को भूल कर इस त्री के पीछे भागा वो बोली तुम्हें मेरी तरह नाचना होगा फिर मैं तुमारी हो जाऊंगी वो बोला ठीक है मोहिनी ने ऐसे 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 किया ऐसे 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 और फिर उसने ऐसे किया तो उसने भी ऐसा किया और भसम हो गया शिव को हमेशा बहुत शक्तशाली देव के रूप में देखा जाता है, साथ ही उन्हें दुनियादारी में ज्यादा चतुर नहीं माना जाता है, इसलिए शिव के एक रूप को भोले नात कहते हैं, क्योंकि वो बच्चों की तरह है, ऐसा नहीं है कि वो मूर्ख है, मगर वो परीकों से बुद्धी का प्रयोग करने की परवा नहीं करते हैं, सिर्फ चतुर और घटियास्तर की बुद्धी लगातार ये सोचती है, कि किसी को हराया कैसे जाएं, बुद्धी और चाला की भरी धूर्थता दो अलग-अलग चीज़े हैं, कोई स्मार्ट हमेशा किसी और की तुलना में होता है, बुद्धिमान होना किसी और की तुलना में नहीं होता, ये अपनी प्रकृती से होता है, इसलिए बुद्धिमानी महत्वपूर्ण है, क्योंकि बुद्धिमानी कभी तुलना में नहीं होती, वो बस जीवन की एक अभ झाल झाल